Hello everyone, I am Max Soni. हम अपना chapter chemical coordination and integration पढ़ रहे हैं, जिसमें हम लोग आज testis, ovary और हमारी बॉडी के और कौन कौन से ऑर्गन्स हैं जो कि endocrine ग्लैंड नहीं होने के बावजूद भी hormone secrete करते हैं, उनके बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले testis से स्टार्ट करते हैं। testis मेल बॉडी का प्राइमरी सेक्स organ होता है, वन पेयर होता है, स्क्रोटल सेक में प्रेजेंट होता है। और testis जो है वो seminiferous tubules, interstitial tube, interstitial tissues से मिलकर बना होता है। इसमें लेडिग सेल्स जो कि इंटरट्यूबुलर स्पेस में प्रेजेंट होती है, जिनको इंटरस्टिशियल सेल्स भी बोलते हैं, androgen a group of hormone mainly testosterone का सिक्रेशन करता है। Then जो एंड्रोजन hormone है वो मेल बॉडी, मेल बॉडी में सबसे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है स्पर्मेटोजेनेसिस प्रोसेस को स्टिमुलेट करने में। स्पर्मेटोजेनेसिस मतलब स्पर्म बनाने की जो प्रोसेस है उसको स्टिमुलेट करने का काम करता है। उसके साथ साथ एंड्रोजन hormone मेल में जो अदर एसेसरी सेक्स ऑर्गन्स हैं जैसे कि, अ, वास डिफरेंस, एपिडिडाइमिस और प्रोस्टेट ग्लैंड, यूरेथ्रा ईटीसी के डेवलपमेंट, ग्रोथ और मैचुरेशन फंक्शन को रेगुलेट करने का काम करता है। उसके अलावा एंड्रोजन hormone जो है वो मेल बॉडी में muscular growth, facial hair, axial hair की ग्रोथ, अग्रेसिवनेस और लो पिच वॉइस इसको भी स्टिमुलेट करता है। ये कैरेक्टर भी एंड्रोजन hormone ही प्रोवाइड करता है। मेल के जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स हैं उनके लिए भी रेस्पॉन्सिबल टेस्टोस्टेरोन hormone ही होते हैं। उसके साथ साथ एंड्रोजन की वजह से ही मेल में जो, अ, मेल का जो सेक्सुअल बिहेवियर होता है जिसको लिबिडो बोलते हैं उसको इन्फ्लुएंस करने का काम भी एंड्रोजन hormone करता है। उसके साथ साथ ये hormone मेल बॉडी में कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म और प्रोटीन मेटाबॉलिज्म को सिंथेटिक या एनाबॉलिक इफेक्ट देते हैं। ओवरीज फीमेल की प्राइमरी सेक्स organ होती है, वन पेयर में होती है, एब्डोमेन में प्रेजेंट होती है, जबकि जो testis है वो एब्डोमेन के बाहर प्रेजेंट होता है। और ओवरीज जो है वो हर मंथ एक ओवम रिलीज़ करती है, मतलब फीमेल का जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होता है उसके हर मंथ में एक ओवम रिलीज़ करती है। और ओवरीज जो है वो ovarian follicles plus stromal tissues की बनी होती है। मेनली जो ओवेरियन फॉलिकल्स होते हैं वही एस्ट्रोजन hormone secrete करती है। और ओवल्यूशन के बाद जो रप्चर्ड फॉलिकल है वो कॉर्पस ल्यूटियम में कन्वर्ट होता है और प्रोजेस्टेरोन hormone secrete करता है। एस्ट्रोजन hormone फीमेल के जो अदर सेक्स organ होते हैं उनके डेवलपमेंट, उनके ग्रोथ, मैचुरेशन के लिए, अ, काम करता है, रोल प्ले करता है उसमें। Then oestrogen की वजह से ही फीमेल के जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स हैं जैसे कि मेमरी ग्लैंड की ग्रोथ, हाई पिच वॉइस और फेशियल हेयर का कम आना, ये सब, इन सबको स्टिमुलेट करने का काम भी एस्ट्रोजन hormone ही करता है। उसके साथ साथ जो प्रोजेस्टेरोन hormone है वो, अ, प्रेगनेंसी को सपोर्ट करता है और प्रोजेस्टेरोन hormone मेमरी ग्लैंड्स की ग्रोथ मेमोरी ग्लैंड्स की ग्रोथ प्लस मिल्क उनमें जो एल्वियोलाई होती है उसके फॉर्मेशन को स्टिमुलेट करता है, उसके साथ साथ मिल्क के सिक्रीशन को स्टिमुलेट करता है। एल्वियोलाई जो कि एक सेक लाइक स्ट्रक्चर होती है जो मिल्क को स्टोर करती है। तो अब हम पढ़ेंगे कि हमारी बॉडी के कुछ टिश्यूज़ जो कि नॉन एंडोक्राइन ग्लैंड होते हुए भी hormone का सिक्रीशन करते हैं। For example atrial wall of heart जो कि A N F atrial natriuretic factor release करती है, जिसका काम होता है बीपी को कम करना। जब हमारी बॉडी में बीपी बढ़ जाता है तो एएनएफ रिलीज होता है, जिसकी वजह से ब्लड वेसल्स डायलेट हो जाती है और बीपी कम हो जाता है, वापस से नॉर्मल हो जाता है। Then juxtaglomerular cell of kidney जो कि एरिथ्रोपोइटिन नाम का hormone रिलीज करती है, जो कि एक पेप्टाइड hormone है और इरिथ्रो इरिथ्रोपोएसिस प्रोसेस को स्टार्ट करता है, मतलब रेड ब्लड सेल्स फॉर्मेशन का जो प्रोसेस है वो स्टार्ट करता है। अब यहाँ पर वापस आपको ध्यान देना है, हमने एक hormone पढ़ा था थायराइड ग्लैंड में। थायराइड ग्लैंड के जो hormone होते हैं वो भी आरबीसी फॉर्मेशन में हेल्प करते हैं। Then cortisol जो hormone है वो भी आरबीसी फॉर्मेशन में हेल्प करता है। और यहाँ पर हमने पढ़ा इरेथ्रोपोइटिन जो कि पेप्टाइड hormone है, वो भी इरिथ्रोपोएसिस प्रोसेस को मतलब आरबीसी फॉर्मेशन को स्टिमुलेट करने का काम करे। तो इस चैप्टर में हमने तीन जगह पढ़ा, आपको याद रखना है, इस पर क्वेश्चन बहुत आते हैं। Then हम देखते हैं Gastrointestinal tract में अलग अलग जगह पर बहुत सारी सेल्स होती हैं जो कि hormone secrete करती हैं। मेनली ये चार पेप्टाइड hormone secrete secrete करती हैं, gastrin, secretin, cholecystokinin, CCK and GIP. Gastrin inhibit peptide. तो अब हम देखते हैं कि ये चारों पेप्टाइड hormone किस तरह से काम करते हैं। हमारा जो गैस्ट्रिन hormone है वो गैस्ट्रिक ग्लैंड्स पर काम करता है और उसको एचसीएल और पेप्सिनोजन secrete करने के लिए स्टिमुलेट करता है। Then secretin, ये पेनक्रियाज के एक्सोक्राइन वाले पार्ट पर काम करता है और उसको बाइकार्बोनेट और वाटर को secrete करने के लिए स्टिमुलेट करता है। Then CCK cholecystokinin hormone, ये एक्सोक्राइन और गॉल ब्लैडर दोनों पर काम करता है। पेनक्रियाज को पेनक्रियाटिक एंजाइम और गॉल ब्लैडर को बाइल जूस secrete करने के लिए स्टिमुलेट करता है। Then GIP, GIP inhibits gastric secretion and motility. और बहुत सारी और हमारी बॉडी में बहुत सारे ऐसे टिश्यूज़ होते हैं जो कि endocrine नहीं है, उसके बाद भी hormone रिलीज़ करते हैं, इनको ग्रोथ फैक्टर कहते हैं। ये ग्रोथ फैक्टर एसेंशियल होते हैं टिश्यूज़ की नॉर्मल ग्रोथ, रिपेयरिंग, रीजनरेशन के लिए। ये बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, इससे आपको कोई वैल्यू मिली हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा। अगर अब तक आपने इसको सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करिएगा। Thanks for watching.